न जान मरिये हगलु कलेदू इरूलु नेरेदू निदिर देवे बरू वड़ैया तारे गळ तोट दिन्दा कनस कोईदू तरू वड़ैया असम में कामरूप जिल्डे के रहने वाले दिनेश गवाला जी ने इस प्रतियोगीता में सेकंड प्राइज जीता है इन्होंने जो लोरी लिखी है उसमें स्थानियक मिट्टी और मेटल के बरतन बनाने वाले कारीगरों के पॉपिलर क्राप की छाप है फ्रीडम एप से सीख कर आप चॉकलेट बनाते हैं क्या अगर ऐसा है तो आप अपने चॉकलेट को एक करोड फ्रीडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं मुनाती मुनाते आसे बान बाती आमारे मोहिनाई कोहारो खुधी साई कीनुई बान बाती गीतों और लोरी की तरह ही रंगोली कंपुटिशन भी काफी लोग पुरिय रहा इसमा हिस्सा लेने वालोंने एक से बढ़कर एक सुन्दर रंगोली बना कर बेची इसमें बिनिंग एंट्री पंजाब के कमल कुमार जी की रही इन्होंने नेता जी सुभास्टिंदर बोस और अमर शहीद वीर भगत सीं की बहुती सुन्दर रंगोली बनाई महराष्ट के सांगली के सचिन नरेंद्र अवसारी जी ने अपनी रंगोली में जलियावाला बाग उसका नरसमवार और शहीद उधमसी की बहादुरी को प्रदर्शित किया गोवा के रहने वाले गुर्दत वांटेकर जी ने गांधी जी के रंगोली बढ़ाई जबकि पुडुचेरी के मालाती सेलवर्न जी ने भी आजहादी के कई महां सेनानियों पर अपना फोकस रखा देशभक्ती गीत प्रतियों गीता कि विजेता टी विजय दुर्गाजी आंध्रप्रदेश की है उन्होंने ते लूगों में अपनी एंट्री बेजी थी विए अपने एक शेत्र के प्रसिद्ध स्वतंत्र दा सेनानी नर्सिमा रेडी गारुजी से काफी प्रेरित रही है आप भी सुनिए विजय दुर्गाजी की एंट्री का यहिस्सा ते लूगों के बाद अब मैं आपको मैथिली में एक क्लिप सुनाता हूं इसे दिपक वत्स जी ने भेजा है उन्होंने भी इस प्रतियोगीता में पुरस्का जीता है भारत दुनिया कुशान छैयो भाईया हम अर देश महान छै तीन बगल छै समुद्र सैघेरल उत्तर में कैलाश बलवान छै साथियों मुझे उमीद है आपको ये पसंद आई होगी प्रतियोगीता में आई इस तरह की एंट्रीज की लिष्ट बहुत लंबी है आप संस्कृती मंत्राले की वेब साइट पर जाकर इन्हें अपने परिवार के साथ देखें और सुनें आपको बहुत प्रेणा मिलेगी मेरे प्यारे देशासियों बात बनारस की हो शहनाई की हो उस्ताद बिस्मिल्ला खान जी की हो तो स्वाभाविक है कि मेरा ध्यान उस तरब जाएगा ही कुछ दिन पहले उस्ताद बिस्मिल्ला खान युवा पुरसकार दिये गए ये पुरसकार मुजीक और परफॉर्मिंग आर्ट्स के ख्षेतर में उभर रहे प्रतिभाशाली कलाकारों को दिये जाते हैं ये कला और संगीत जगत की लोगपुरियता बढ़ाने के साथ ही इसकी समरुद्धी में अपना योगदान देर हैं इन में वेकलाकार भी शामिल है जिन्होंने उन इंस्टूमेंट्स में नई जान खुकी हैं जिनकी पॉप्लेरिटी समय के साथ कम होती जा रही थी अब आप सभी इस ट्यून को ध्यान से सुनिये क्या आप जानते हैं एक कौन सा इंस्टूमेंट है संभव है आपको पता न भी हो इस वाद्य यंत्र का नाम सूर सिंगार है और इस धून को तयार किया है जाइदिप मुखर जी ने है जाइदिप जी उस्ताद बिस्मिल्ला खान पुरसकार से सम्मानित युवाओं में शामिल है इस इंस्टूमेंट की दूनों को सुनना पिछले पचास और साथ के दसक से ही दुल्लब हो चुका था लेकिन जाइदिप सूर सिंगार को फिर से पॉपलर बनाने में जी जान से जूटे हैं उसी प्रकार बहन उपलपू नागमणी जी का प्रयास भी बहुती प्रेरक है जिने मेंडोलीन में कारनाटिक इंस्टूमेंटल के लिए ये पुरसकार दिया रहा है वही संगरामसी सुहास बनारे जी को वारकरी किर्तन के लिए ये पुरसकार मिला है इस लिस्ट में सिर्फ संगीत से जुड़े कलाकारी नहीं है भी दुरगा देवी जी ने नुर्त्य के एक प्राचिन शैली करकटम के लिए ये पुरसकार जीता है इस पुरसकार के एक और विजेता राजकुमार नायक जी ने तेलंगना के 31 जिलों में 101 दिन तक चलने वाली पैरिनी ओडिसी का आविजन किया था आज लोग इने पैरिनी राजकुमार के नाम से जानने लगे हैं पैरिनी नाट्यम भगवान शीव को समर्पित एक नुर्त्या है जो काक्तिय डायनेस्ट्री के दौर में काफी लोगपुरिय था इस डायनेस्ट्री की जड़े आज के तेलंगना से जुड़ी है एक अन्य पुरसकार विजेता साइखों सुर्चंद्रा सुईजी है ये मैतेई पुंग इंस्ट्रुमेंट बनाने में अपनी महारत के लिए जाने जाते हैं इस इंस्ट्रुमेंट का मणिपुर से नाता है जोली, हुडकाबोल, जागर जैसे विविन्न मुजिक फॉर्म्स को लोप्रिय बना रहे हैं इन्होंने इनसे जुड़ी कई आडियो रेकॉर्डिंज भी तयार की हैं उत्राखन के फॉक मुजिक में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर पुरन सीजी ने कई पुरसकार भी जीते हैं समय की सीमा के चलते मैं यहां सभी अवर्डिस की बाते भले न कर पाऊं लेकिन मुझे विश्वास है कि आप उनके बारे में जरूर पढ़ेंगे मुझे उमीद है कि यह सभी कलाकार परफर्मिंग आर्ट्स को और पॉपिलर बनाने के लिए ग्रास रूर्स पर सभी को प्रिल्द करते रहेंगे मेरे पहरे देश्वासियों तेजी से आगे बढ़ते हमारे देश में डिजिटल इंडिया की ठाकात कौने कौने में दिख रही है डिजिटल इंडिया की शक्ति को घर घर पहुँचाने में अलग-अलग एप्स की बड़ी भूमिक आख होती है ऐसा ही एक एप है इस संजीवनी इस एप से टैली कंसल्टेशन यानि दूर बैठे वीडियो कांफरेंस के माध्यम से डॉक्टर से अपनी बिमारी के बारे में सलहा कर सकते हैं इस एप का उप्योग करके अब तक टैली कंसल्टेशन करने वालों के संख्या दस करोड के आंकड़े को पार कर गई है अब कलपना कर सकते हैं वीडियो कांफरेंस के माध्यम से दस करोड कंसल्टेशन मरीश और डॉक्टर के साथ अध्भूत नाता ये बहुत बड़ी एच्विमेंट है इस उप्लब्दी के लिए मैं सभी डॉक्टरों और इस सुविधा का लाब उठाने वाले मरीशों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ भारत के लोगों ने तकनीक को कैसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया है ये इसका जीता जाकता उधारण है हमने देखा है कि कोरोना के काल में इस संजीवनी एप इसके जरिये टैली कंसल्टेशन लोगों के लिए एक बड़ा बरदान साबित हुआ है मेरा भी मन हुआ कि क्यों ना इसके बारे में मन की बात में हम एक डॉक्टर और एक मरीश से बात करें समवात करें और आप तक बात को पहुचाए हमें जाने की कोशिश करें कि टैली कंसल्टेशन लोगों के लिए आखिर कितना प्रभावी रहा है हमारे साथ सिक्किम से डॉक्टर मदन मनी जी है डॉक्टर मदन मनी जी रहने वाले सिक्किम के ही है लेकिन ओन ओन अबीबेस घनवाज से किया और फिर बनारस हिंदी उनिवर्सिटी से एमडी किया वो ग्रामिन इलाकों के सेक्ड़ों लोगों को टैली कंसल्टरेशन दे चुके हैं नमस्कार नमस्कार मदन मनी जी जी नमस्कार सेर आप तो बनारस में पढ़े हैं आपना मेडिकल एजूकेशन में हुआ तो जब आप बनारस में थे तब का बनारस और आज बदला हुआ बनारस कभी देखने गए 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 प्रदर मित्री जी मैं जा नहीं पाया हूँ जबसे मैं वापसिक्किम आया हूँ लेकिन मैंने सुना है कि काफी बदल गया है तो कितने साल हो गए आपको बनारस छोड़े बनारस 2006 से छोड़ा हुआ हूँ फिर तो आपको जुरूर जाना चाहिए जी जी अचा मैंने फोन तो इसलिए किया कि आप सिकीम के अंदर दूर सुदूर पहाडों में रह करके वहां के लोगों को टेली कंसल्टेशन का बहुत बड़ी सेवा हैं दे रहे हैं मैं मन की बात के सुरोताओं को आपका अनुभव सुनाना चाहता हूँ जी जरा मुझे बताईए कैसा अनुभव हो रहा है अनुभव बहुत बढ़िया रहा प्रदानमंत्री जी क्या है कि सिकीम में बहुत नजदी का जो पी एच सी है वहां जाने के लिए भी लोगों को गाड़ी में चड़के कम से कम एक दो सो रुपया लेके जाना पड़ता है और डॉक्टर मिले नहीं मिले ये भी एक प्रॉब्लम है तो टेली कंसल्टेशन के माध्यम से लोग हम लोग से सीड़े जूड़ जाते हैं दूर दराज के लोग हल्थ और वल्नेस सेंटर के जो चो होते हैं वो लोग हम लोग से कनेक करवा देते हैं और हम लोग का जो पुराने उनके बीमारी हैं उनकी रिपोर्ट उनका अभी का प्रेजन कंडिशन सारी चीज़ें हम लोग को बता देते हैं याने डॉक्यूमेंट ट्रांसफर करते हैं जी जी डॉक्यूमेंट ट्रांसफर भी करते हैं और अगर ट्रांस्पर नहीं कर सके तो वो पढ़के हम लोग को बताते हैं वहां का wellness center का डॉक्टर बताता है जी wellness center में जो CHO रहता है community health officer और जो patient है वो अपनी कठिनाई आपको सीधी बताता है जी patient भी कठिनाई हमको बताता है फिर पुराने records देखके फिर अगर कोई नई चीजी हम लोग को जानना है जैसे किसी का chest auscultate करना है अगर उसको पैर सूजा है की नहीं अगर CHO ने नहीं देखा है तो हम लोग उसको बोलते हैं कि जाके देखो सूजन है नहीं है आख देखो एनीमिया है की नहीं है उसका अगर खासी है तो chest को auscultate करो और पता करो कि वहाँ पर sounds है की नहीं आप voice call से बात करते हैं या वीडियो कॉल का भी उप्चो करते हैं जी वीडियो कॉल का उप्चो करते हैं तो आप patient को भी देखते हैं patient को भी देख पाते हैं patient को क्या feeling आता है patient को अच्छा लगता है क्योंकि doctor को नजदिक से वो देख पाता है उसको confusion रहता है कि उसका दवा घटाना है बढ़ाना है क्योंकि इस सिक्किन ने ज़्यादा तर जो patient होते हैं वो diabetes hypertension के आते हैं और एक diabetes और hypertension के दवा को change करने के लिए उसको doctor मिलने के लिए कितना दूर जाना पड़ता है लेकिन टेली कंसल्टेशन के थो वहीं मिल जाता है और दवा भी health and wellness center में free drugs initiative के थो मिल जाता है तो वहीं से दवा भी लेके जाता है वो अच्छा मदन मनी जी आप तो जानते ही है कि patient का एक सुभाव रहता है कि जब तक वो doctor आता नहीं है doctor देखता नहीं है इसको संतोस नहीं होता है और doctor को भी लगता है ज़रा मरीज को देखना पड़ेगा अब आज सारा ये टेली कॉम consultation होता है तो doctor को क्या फिल होता है patient को क्या फिल होता है जी वो हम लोग को भी लगता है कि अगर patient को लगता है कि doctor को देखना चाहिए तो हम लोग को जो जो चीजें देखना है वो हम लोग CHO को बोलके वीडियो में ही हम लोग देखने के लिए बोलते है और कभी-कभी तो पेशन को वीडियो में ही नजदीक में आके उसकी जो परेशन ही आए अगर किसी को चारम का प्रॉबलम है इसकिन का प्रॉबलम है तो वो हम लोग को वीडियो से ही दिखा देते हैं तो संतुष्टी रहता है वोग अर बाद में उसका उपचार करने के इनको भी देखना मेरे लिए बहुत अच्छा सुखा दनुबहु रहता है एवरेज कितने पेसेंट आपको अपको टेली कंसर्टेशन के साथे होंगे अभी तक मैंने 536 पेशेंट देखे हैं ओ आपको काफी उसमें महारत आ गई है जी अच्छा लगता है देखने में चलि की बात है कि हमारे देश के दूर दरार ख्षित्र में भी टक्लोलोजी का इतना बढ़िया उप्योग हो रहा है चलिए मेरे चरप से आपको बहुत बहुत बढ़ाई साथियों डॉक्टर मदन मनी जी की बातों से साफ है कि इस संजीवनी एप किस तरह उनकी मदद कर रहा है डॉक्टर मदन जी के बात अब हम एक और मदन जी से जूड़ते हैं यह उत्तर पदेश के चंदोली जिल्डे के रहने वाले मदन मोहनलाल जी हैं अब ये भी संजीवनी है कि चंदोली भी बनारत से सटा हुआ है आईए मदन मोहन जी से जानते हैं कि इस संजीवनी को लेकर एक मरीज के रूप में उनका अनुभव क्या रहा है बतन मोहन जी पड़ाम नमस्कार साब नमस्कार आचा मुझे बताया गया है कि आप डायबिटीस के मरीज हैं और आप टेकनोलोजी का उत्योग करके टेली कंसल्टेशन करकर के अपनी बिमारी के समन में मदद लेते हैं एक पेशन के नाते एक दर्दी के रूप में मैं आपके अनुभव सुनना चाहता हूं ताकि मैं देशवासी होता है कि इस बात को पहुचाना चाहूं कि आज की टेकनोलोजी से हमारे गाउं में रहने वाले लोग भी किस प्रकार से इसका उप्योग कर सकते हैं जरा बताइए कैसे करते हैं ऐसा है सर की फास्टीटले दूर हैं और जब डियाबिटीज हमको हुआ हमको जब पांचा किलिमेटर दूर जाकर इलाग करना पड़ता था दिखाना पड़ता था आज अजब से दिवस्तार आप बनाई गई है इससे है कि हमारा जांच होता है हमको बाहर के डाक्टरों से बनाध दिक्रा देती हैं और दवा भी देती हैं इसे उक को बड़ा लाब है और लोगों को भी लाप है इसके तो एक ही डौक्टर हर बार आपको देखते हैं कि भडलते जाते हैं गाहों के लोगों को भी फाइदा उससे सभी लोगों आप पुरूज हमारा चेस्ट आरो अपने सामने डॉक्टर को मिलते हैं तो एक विश्वास बनता है चलो भरी डॉक्टर है उन्हें नाड़ी देख ली है हैं मेरी आखे देख ली है जीब को और भी चेक कर लिई है तो एक अलग फिलिंग आता है अब यह तरी उसाही बेथा हैal वहाल लाहीं लगाना नपड़ता था और सारी समिधाने हमको घर बैठे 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 में दहीं है चलिए मदन महान जी मेरी तरफ से आपको बहुत सुपकामना है उमर के इस पड़ाव पर भी आप टेकनोलोजी को सीखे हैं टेकनोलोजी का उप्योप करते हैं और उको भी ब साना प्रेस बना दिया डिपलोमेंट कर दिया या तो बढ़ाई हमारे तरफ से मैं आपका धन्यवात करता हूँ हमने क्या बनाया जी बनारसके ने बना जीम नहीं तो हम तो मांग़ा के सिवा के लिए उमांगा ने बुलाया है वस्हों और कुछ नहीं ठीक जी बहुत-बह पहड़ी ख्षेत्रों में रहने वालों के लिए इस अंजिवनी जीवन रक्षा करने वाला एब बन रहा है। ये हैं भारत की डिजिटल क्रांति की शक्ति और इसका प्रभाव आज हम हर ख्षेत्र में देख रहे हैं। भारत के UPI की थाकत भी आप जानते ही हैं। दुनिया के कितने ही देश इसकी तरफ आकरशित हैं। कुछ दिन पहले ही भारत और सिंगापूर के बीच UPI PayNow Link लाँच किया गया। अब सिंगापूर और भारत के लोग अपने मुबाइल फून से उसी तरफ पैसे ट्रांस्फर कर रहे हैं। जैसे वे अपने अपने देश के अंदर करते हैं। मुझे खुशी है कि लोगों ने इसका लाप उठाना शुरू कर दिया है। भारत का इस संजीवन एफ हो या फिर UPI ये इस अफ लिविंग को बढ़ाने में बहुत मददगार साबित हुए है। जो लुप्त हो चुकी थी लोगों के मन मस्तित से हट चुकी थी। लेकिन अब इन्हें जनभागीदारी की सक्ति से पुनर जीवित करने का प्रयास हो रहा है। तो इसकी चर्चा के लिए मन की बात से बहतर मन्च और क्या होगा। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो जानकर वाकई आपको बहुत प्रसंदता होगी। विरासत पर घर्व होगा अमेरिका में रहने वाले स्रिमान कंचन बैनर जी ने विरासत के सवरक्षन से जुड़े ऐसे ही एक अभियान की तरफ मेरा ध्यान आकरशित किया है। मैं उनका अभिनंदन करता हूँ। साथियों पस्चिम बंगाल में हुगली जिरे के बांस बेजिया में इस महीने त्रिवेनी कुम्भो महोत्सोग का आयोजन किया गया। इस में आठ लाग से ज़्यादा सरधालू शामिल हुए। लेकिन कि आप जानते हैं कि ये इतना विशेश क्यों हैं। विशेश इसलिए क्योंकि इस प्रथा को साथ सो साल के बाद पुनर जीवित किया गया है। यूं तो ये परंपरा हजारों वर्स पुरानी है। लेकिन दुरभागे से साथ सो साल पहले बंगाल के क्रिवेनी में होने वाला ये महोत्सोग बंध हो गया था। इसे आजादी के बाद शुरू किया जाना चाहिए था। लेकिन वो भी नहीं हो पाया। दो वर्स पहले स्थानिय लोक और त्रिवेनी कुम्भो पौरिशालोना श्वमिती के माध्यम से ये महोत्सोग फिर शुरू हुआ है। मैं इसके आयोजन से जुड़े सभी लोकों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ। आप सिर्फ एक परंपरा को ही जीवित नहीं कर रहे हैं। बलकि आप भारत की सांस्कृतिक विरासत की भी रक्षा कर रहे हैं। साथियों पस्चिम मंगाल में त्रिवेनी को सदियों से एक प्रभीत्र स्थल के रुप में जाना जाता है। इसका उलेक विभिन्य मंगलकाव्य, वैश्नव साहित्य, शाक्त साहित्य और अन्य बंगाली साहितिक रुप्यों में भी मिलता है। विभिन्य अइतियासिक दस्तावेजों से यह पता चलता है कि कभी ये ख्षेत्र, संस्कृत, शिक्षा और भारतिय संस्कृत का केंद्रता, कई संत इसे माग संक्रांती में कुम्पस नान के लिए पवित्र स्थान मानते हैं। त्रिबेनी में आपको कई गंगा घाट, शूमंदीर और टेरा कोटा वास्तुकला से सजी प्राचीन इमारतें देखने को मिल जाएगी। त्रिबेनी की विरासत को पुनर स्थापित करने और कुम्प परमप्रा के गवरों को पुनर जीवित करने के लिए यहां पिछले साल कुम्ब मेले का आयुजन किया गया था। साथ सद्यों बाद तीन दिन के कुम्ब महास्नान और मेले ने इस खेत्र में एक नई उर्जा का संचार किया है। तीन दिनों तक हर रोज होने वाली गंगा आरती, रदराभिशेक और यगन में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। इस बार हुए महलसव में विभिन आश्रम, मठ और अखाडे भी शामिल थे। बंगाली परंपराओं से जुड़ी विभिन विधायें जैसे किर्तन, बावुल, गोडियो नुर्तो, स्रीखोल, पोटेरगान, छोवुनाज, शाम के कारकम में आकरशन का केंदर बने थे। हमारे युवाओं को देश के सुनरे अतीत से जोडने का एक भावती सरहानिय प्रयास है, भारत मैसी कई और प्रैक्टिसिज हैं जिने रिभाईव करने की जरूरत है, मुझे आशा है कि इनके बाले में होने वाली चर्चा लोगों को इस दिशा में जरूर प्रेडित करेग मेरे प्यार देशवासियो, स्वच्च भारत अभियान ने हमारे देश में जन भागिदारी के माइने ही बदल दिये हैं, देश में कहीं पर भी कुछ स्वच्चता से जुड़ा हुआ होता है, तो लोग इसकी जानकारी मुझे तक जरूर पहुंचाते हैं, ऐसे ही मेरा ध्य अभियान गया है हर्याना के युवाओं के एक स्वच्चता अभियान पर, हर्याना में गाव है दुलहेडी, यहां के युवाओं ने तै किया हमें बिवानी शहर को स्वच्चता के मामले में एक मिसाल बनाना है, उन्होंने युवा स्वच्चता एवं जन सेवा समीति नाम से एक संगठन बनाया इस समीति से जुड़े युवा सुभे चार बजे बिवानी पहुंचाते हैं शहर के अलग-अलग स्थलों पर ये मिलकर सफाई अभ्यान चलाते हैं ये लोग अब तक शहर के अलग-अलग इलकाओं से कई टन कुड़ा साप कर चुके हैं साथियों स्वच्च भारत अभ्यान का एक महत्पुपन आयाम बेश्ट विल्थ भी है ओडिसा के केंदरपाड़ा जिले की एक बहन कमला मोहराना एक स्वयम सहायता समूँ चलाती हैं इस समूँ की महला है दूद की ठैली और दूसरी प्लास्टिक पैकिंग से टोकरी और मोब आबदनी का भी एक अच्छा जरिया बन रहा है हम अगर ठान ले तो स्वच्च भारत में अपना बहुत बड़ा योगनान दे सकते हैं कम से कम प्लास्टिक बैक की जगह कपड़े के बैक का संकल्प तो हम सबको ही लेना चाहिए आप देखेंगे आपका ये संकल्प आपको कितना संतोस देगा और दूसरे लोगों को जरूर पर फ्रीडम एप से सीख कर आप चॉकलेट बनाते हैं क्या अगर ऐसा है तो आप अपने चॉकलेट को एक करोड़ फ्रीडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं मेरे प्यारे देश वासियों आज हमने और आपने साथ जूर कर एक बार फिर कई प्रेनादाई विश्यों पर बात की परिवार के साथ बैठ करके उसे सुना और अब उसे दिन भर गुन गुनाएंगे भी हम देश की करमरता की जितनी चर्चा करते हैं उतनी ही हमें उर्जा मिलती हैं इसी उर्जा प्रभा के साथ चलते चलते आज हम मन की बात के अठानवे एपिसोड के मुकाम तक पहुँच गए हैं आज से कुछ दिद बाद ही होली का त्योहार है आप सभी को होली की शुकामना है हमें हमारे त्योहार वोकल्फ और लोकल के संकल्प के साथ ही मनाने हैं अपने अनुभववी मेरे साथ सेर करना न भूलिएगा तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए अगली बार हम फिर नए विश्व के साथ मिलेंगे बहुत बहुत धनिवार नमस्कार